हाय फ्रेंड्स, स्वागत है आपको हमारे चैनल में। आज हम बनाएंगे paneer butter masala. तो बहुत आसान तरीके से हम बनाएंगे, बिल्कुल भी कम सामान में हम बना के तैयार कर लेंगे। बिल्कुल रेस्टोरेंट जैसा लगेगा स्वाद में और झटपट से हम बना के तैयार कर लेंगे। चलिए बनाते हैं paneer butter masala. Paneer butter masala बनाने के लिए हम लिए हैं एक मिक्सी जार ले लिए हैं। अब इसमें हम डालेंगे टमाटर। चार बड़े टमाटर को हम काट करके तब ले लिए हैं मिक्सी जार में। अब इसमें हम डाल देंगे थोड़ी सी हरी मिर्च और एक इंच अदरक का टुकड़ा और थोड़ी सी खड़ा मसाला हम इसमें डाल देंगे। खड़ा मसाला हम डाल दिए हैं। आप यहाँ पे लहसुन का यूज कर सकते हैं, हम लहसुन नहीं डाले हैं। अब हम यहाँ पे डाल देंगे एक चम्मच धनिया पाउडर, एक चम्मच काश्मीरी लाल मिर्च पाउडर। अब इसको हम पीस लेंगे। देखिए इसका हम पेस्ट बना लिए हैं। और अब इसमें हम डाल देंगे थोड़े से काजू। काजू हम पंद्रह मिनट तक पानी में फुला के तब हम डालेंगे। अब पानी में से हम निकाल लेते हैं काजू। काजू डाल के हम पीस लेंगे। देखिए काजू का हम पेस्ट बना लिए हैं। काजू और टमाटर सभी का हम एक ही में पेस्ट बना लिए हैं। अब हम paneer ले लेते हैं। 400 ग्राम हम paneer लिए हैं। अब इसको हम कट कर लेते हैं। paneer को हम थोड़ा बड़े साइज में काट लेंगे, छोटा साइज में हम नहीं काटेंगे, थोड़े से बड़ा साइज ही रखेंगे। देखिए इतना साइज में हम paneer काटेंगे, इससे छोटा हम paneer नहीं करेंगे। देखिए सभी paneer हम काट लिए हैं। अब एक पैन को हम गरम कर लेते हैं। पैन गरम हो गई है। अब इसमें हम डाल देंगे थोड़े से तेल और अब इसमें हम डाल देंगे बटर। बटर डाल दिए हैं। अब इसको हल्का सा गरम होने देते हैं। देखिए गरम हो गई है। अब इसमें हम डाल देंगे paneer. paneer जो हम काट करके रखे हैं सभी paneer को हम डाल देंगे। फ्लेम को यहाँ पे लो रखेंगे। लो फ्लेम पे हम paneer को फ्राई करेंगे। paneer डाल दिए हैं। अब इसमें हम डाल देंगे थोड़ी सी काश्मीरी मिर्च पाउडर। अब इसमें डाल देंगे स्वाद अनुसार नमक। paneer को हम हल्का सा फ्राई कर लेंगे। जब नीचे से सिक जाएगा तब इसको हम पलट देंगे। देखिए इस तरीके से हल्के हाथों से हम paneer को पलट देंगे।
इस तरीके से paneer को हम उलटते पलटते हुए फ्राई कर लेंगे। देखिए paneer फ्राई हो गई है, अब इससे ज़्यादा हम फ्राई नहीं करेंगे। बस देखिए हल्का सा नीचे से गोल्डन हो गया है। अब इसको फ्राई हम नहीं करेंगे। अब paneer को हम निकाल लेते हैं एक प्लेट में। paneer निकाल के उसी पैन को हम फिर से चढ़ा दिए हैं। अब इसमें डाल देंगे एक चम्मच के करीब तेल। अब इसमें डाल देंगे एक चम्मच बटर। बटर डाल दिए हैं। अब इसको हल्का सा गरम कर लेते हैं। देखिए गरम हो गई है। अब इसमें हम डाल देंगे एक छोटी चम्मच जीरा। जीरा डाल दिए हैं। अब इसमें डाल देंगे एक तेज़पत्ता, एक दालचीनी का टुकड़ा और तीन हरी इलायची डाल दिए हैं। अब इसको हल्का सा भून लेंगे। अब हम इसमें डाल देंगे थोड़ी सी अदरक कटी हुई। आप यहाँ पे लहसुन भी काट के डाल सकते हैं। इसको हल्का सा मिला लेंगे और थोड़े से हरी मिर्च हरी मिर्च हम बीच से काट दिए हैं। अब सभी को हल्का सा भून लेंगे ताकि कच्चापन चला जाए। देखिए भुन गई है। अब इसमें हम डाल देंगे प्याज। दो मीडियम साइज़ प्याज को हम छोटे छोटे पीस में काट करके ले लिए हैं। अब इसको हल्का सा मिला लेंगे। मीडियम फ्लेम पे हम गोल्डन ब्राउन होने तक इसको भूनेंगे। देखिए गोल्डन ब्राउन हो गई है, इसको हल्का सा मिला लेते हैं। अब इसमें हम डाल देंगे जो काजू और टमाटर का पेस्ट हम बना के रखे हैं, वो पेस्ट हम इसमें डाल देंगे। सभी पेस्ट हम डाल देंगे यहाँ पे। पेस्ट हम डाल दिए हैं, इसको हल्का सा मिला लेते हैं। अब इसमें हम डालेंगे मसाले। एक छोटी चम्मच हल्दी पाउडर, एक छोटी चम्मच काश्मीरी लाल मिर्च पाउडर और एक छोटी चम्मच गरम मसाला पाउडर डाल के अच्छे से हम मिला लेंगे। मिलाते हुए इसको भूनेंगे। फ्लेम को मीडियम हाई रखेंगे यहाँ पे ताकि जल्दी से मसाला भून सके। 10 से 15 मिनट तक हम मसाला को भुनेंगे। मसाला को तब तक हम भुनेंगे जाकि अच्छे से मसाला पैन छोड़ दे और तेल भी छोड़ दे मसाला। देखिए बीच बीच में हम चलाते रहेंगे मसाला को।
देखिए मसाला तेल छोड़ दी है, अच्छे से मसाला भून गई है। अब इसको हम मिला लेते हैं। पैन में बिल्कुल भी चिपक नहीं रही है। अब इसमें हम डाल देंगे पानी। पानी हम यहाँ पे हल्का सा गर्म डालेंगे, ठंडा पानी हम नहीं डालेंगे। आपको जितना ग्रेवी चाहिए उस हिसाब से पानी डालें। बटर पनीर मसाला हल्का सा गाढ़ा ही अच्छा लगता है, ज़्यादा पानी इसमें हम नहीं डालेंगे। पानी हम डाल दिए हैं। अब इसको अच्छे से हम मिला लेते हैं। तेज़पत्ता हम निकाल दिए हैं इसमें से। अब इसको हल्के से उबाल आने देते हैं। अब इसमें हम डाल देंगे paneer. paneer हम डाल दिए हैं। अब इसको हल्के हाथों से मिला लेंगे। अब इसमें हम डाल लेंगे स्वाद अनुसार नमक। नमक हम डाल दिए हैं, इसको हल्का सा मिला लेंगे। अब इसमें हम डाल देंगे एक छोटी चम्मच के करीब चीनी। टमाटर को खट्टा हम बैलेंस करने के लिए इसमें हम चीनी डाले हैं। आप भी इसमें चीनी हल्का सा ज़रूर डालें। चीनी डाल के इसको हम मिला लेते हैं। अब इसमें हम डाल देंगे थोड़ी सी कस्तूरी मेथी। कस्तूरी मेथी हम डाल दिए हैं। फिर से इसको हम मिला लेंगे। अब हम इसमें डाल देंगे बटर। बटर हम डाल दिए हैं। अब हम इसमें डाल देंगे एक चम्मच मलाई। मलाई हम फेंट लिए हैं, ताज़ी मलाई है, मलाई हम डाल दिए हैं। अब इसको अच्छे से हम मिला लेंगे। पनीर बटर मसाला बनके हो गया है तैयार। आप भी इसी तरीके से बनाइए पनीर बटर मसाला, बिल्कुल रेस्टोरेंट जैसा स्वाद आएगा, लगेगा ही नहीं कि घर में बना के हम तैयार किए हैं। देखने से भी लगता है कि रेस्टोरेंट जैसा बना है। अब हल्का सा हम डेकोरेट कर देते हैं। ऊपर से भी हम मलाई डाल देते हैं। आप यहाँ पे क्रीम भी डाल सकते हैं। देखिए इस तरीके से।
मलाई हम डाल दिए हैं। अगर हमारी रेसिपी पसंद आए तो हमारे वीडियो को लाइक, शेयर और हमारे चैनल को सब्सक्राइब ज़रूर करें। Thank you.